दोस्तों जानेंगे इस वीडियो में femcinol adp gel के बारे में। जानेंगे भाई ये किस टाइप का जेल होता है, कहाँ यूज होता है, दिन में कितनी बार लगाए, सावधानी क्या बरते, किस तरह से लगाए, इसका रिजल्ट कब मिलता है। सो वीडियो पूरा देखेगा। दोस्तों femcinol adp gel एक जेल फॉर्म में आता है, ये क्रीम फॉर्म में नहीं आता, जेल आता है। जेल फॉर्म में इसका मतलब ये और भी अच्छा है, जल्दी एब्जॉर्ब होगा, रिजल्ट जल्दी देगा। तो करीब करीब पंद्रह ग्राम का एक पीस ये ढाई सौ रुपये के आसपास दवाई की दुकान पर ही मिल जाता है। देखिए ये डाबर कंपनी का ब्रांड आता है तो काफ़ी चलता है। इसको dermatologist, skin specialist doctor prescribe करते हैं, तो कभी भी सेल्फ यूज नहीं करना है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। इसका जो यूज है ये महिला भी कर सकती है, पुरुष व्यक्ति भी कर सकता है, चाहे कोई लड़की हो चाहे कोई लड़का हो, कोई भी इसका यूज कर सकता है। ये फेस पे लगाने की आती है, ठीक है। फेस की जो स्किन होती है उसके ऊपर अप्लाई करने की आती है, तो खाना नहीं है, निगलना नहीं है, अप्लाई करने की आती है हल्के हाथों से। तो बात देते हैं भाई क्यों लगाना पड़ता है। तो दोस्तों इसके अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन आता है। पहला आता है एडेपेलिन, दूसरा आता है क्लिंडामाइसिन। तो देखिए क्लिंडामाइसिन जो होता है एक एंटीबायोटिक होता है। कई बार फेस के ऊपर ना बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, जिसके कारण दोस्तों एकनी और पिंपल आने लगते हैं। तो उन माइक्रो ऑर्गेनिज्म को मारकर ये काम करता है क्लिंडामाइसिन, जिनके कारण ये प्रॉब्लम हो रही है। चेहरे पर रेडनेस आ रही है, ईचिंग चल रही है या पिंपल आ रहे हैं, तो वहां पर क्लिंडामाइसिन काम करता है। एडेपेलिन दोस्तों एक विटामिन ए का डेरिवेटिव होता है। ये वहां काम करता है जहां पर फेस की स्किन के ऊपर ऑयल प्रोडक्शन ज़्यादा हो रहा है। ऑयल प्रोडक्शन यानी सीबम का ज़्यादा बनना। सीबम दोस्तों एक सब्सटेंस होता है, चिपचिपा पदार्थ होता है जो कुदरती रूप से चेहरे के ऊपर बनता है। ये चेहरे की स्किन को सॉफ्ट रखता है, मुलायम रखता है, लेकिन कई बार ज़्यादा बन जाता है, जिसके कारण जो स्किन के जो पोरस होते हैं, छिद्र होते हैं, वो बंद हो जाते हैं, जिनके कारण फिर एकनी प्रॉब्लम होती है, कील मुहासों की प्रॉब्लम होती है। तो वहाँ पर उसके प्रोडक्शन को ये कंट्रोल कर देता है, कम करता है, जिससे कि कील मुहासे नहीं होते हैं और स्किन साफ सुथरी दिखने लगती है। तो एडेपेलिन वहाँ पर काम करता है। इनके अलावा दोस्तों ओरल बात करूँ तो अगर कील मुहासे की प्रॉब्लम है, पिंपल की प्रॉब्लम है, वहाँ दी जाएगी। अगर स्किन के ऊपर रेडनेस है, सूजन है, वहाँ उस सूजन को कम करने के लिए दी जाएगी, ईचिंग को कम करने के लिए दी जाएगी। अगर ब्लैक हेड, वाइट हेड कील मुहासे होते हैं, पिंपल है, ब्लैक हेड वाइट हेड, तो वहाँ दी जाएगी। और ऑयल प्रोडक्शन अगर ज़्यादा बन रहा है तो वहाँ भी दी जाएगी। तो चेहरे के ऊपर लगाई जाती है। एक नहीं प्रॉब्लम में डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करते हैं, डर्मेटोलॉजिस्ट डॉक्टर देते हैं। बात आते हैं भाई कितनी बार लगाएं और कब लगाएं। तो देखिए चेहरे को अच्छे से वॉश करके लगाना है, चाहे कोई भी फेस वॉश हो, कोई भी साबुन हो, चेहरा साफ होना चाहिए। चेहरा साफ करने के बाद, सूखने के बाद आप हल्के हाथों से जहाँ जहाँ पर एकनी प्रॉब्लम है वहाँ लगाइएगा। अगर पूरे चेहरे पे प्रॉब्लम है तो पूरे चेहरे पे आप लगा सकते हैं। अगर लगाने के बाद अगर आपको कुछ जलन वगैरह हो रही है, खुजली चल रही है, ज़्यादा ऐसे जलन महसूस होती है, स्किन जल रही हो, तो इसको यूज़ नहीं करना है कंटिन्यूसली, इसको बंद कर देना और डॉक्टर को जाके बताना है। कई बार कुछ क्रीम सूट नहीं करती है, तो अपनी अपनी स्किन होती है, अगर आपको सूट करे तो कोई दिक्कत नहीं है, सूट नहीं कर रही है तो इसका यूज़ नहीं करना है। तो दोस्तों दिन में दो बार लगानी है, सुबह शाम चेहरे को धो के, मिट्टी वगैरह नहीं लगनी चाहिए लगाने के बाद, इस चीज़ का ध्यान रखना है। लगाने के बाद हो सकता है कुछ दिनों बाद स्किन सेंसिटिव होने लगे तो मॉइस्चराइजर यूज कर लीजिएगा या धूप से बचिएगा, वैसे डॉक्टर बता सकते हैं आपको। इनके साथ कुछ मेडिसिन भी चल सकती है। तो बात है साइड इफेक्ट की, तो साइड इफेक्ट दोस्तों यही होते हैं, ईचिंग चलती है, जलन होती है, रेडनेस आ जाती है। अगर ज़्यादा साइड इफेक्ट हो डॉक्टर को बताना चाहिए। बात आते हैं भाई सावधानी क्या बरते, तो सावधानी यही है कि डाइट धूप में नहीं आना है, स्किन काली हो सकती है। लगाने के बाद भी अगर रिजल्ट नहीं मिले एक डेढ़ महीने में तो आगे इसका यूज नहीं करना है, डॉक्टर को जाके ज़रूर बताना है। तो दोस्तों संपूर्ण रिव्यू था femcinol adp gel के बारे में। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।